Hi everyone, welcome back to my channel Roshni Home Ideas. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि बाहर से आने के बाद हमें अपने कपड़ों को किस तरीके से वॉश करना चाहिए और जो भी हम सामान सब्जियाँ लेके आते हैं उससे हमें किस तरीके से वॉश करना चाहिए। बाहर से हम जो भी सब्जियाँ, फ्रूट्स या ग्रॉसरी लेके आते हैं तो उन्हें हमें सबसे पहले वॉश करना है। तो वॉश करते समय हमें एक बात का ध्यान रखना है कि हमें अपने आँख, कान, मुंह, नाक पे अपना हाथ नहीं लगाना है। और जब भी आप ये सब्जियों को वॉश करने वाले हों तो उससे पहले आप एक जो भी टब में या भगोनी में, जिसे मैंने इस तरीके से पानी भर के पहले से रख लिया है और एक चम्मच में नमक ले लिया है, तो वो पहले से ही आप इन चीज़ों को तैयार करके रखें, बार बार सभी चीज़ों को नहीं छुएँ। और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद में ये नमक वाले पानी में जो भी वेजिटेबल या सब्जियां हैं उसे अच्छे से रगड़ के वॉश कर लें। तो जो तरीका मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ मुझे भी एक डॉक्टर द्वारा ही पता चला है, तो इसलिए मैं इसी तरीके से अभी फ्रूट्स और वेजिटेबल को अच्छे से वॉश करती हूँ। आपको ये अच्छा लगे तो आप भी इस तरीके से सब्जियों को या फ्रूट्स को वॉश कर सकते हैं। मैंने पानी में नमक डाला है, इसकी जगह आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। वैसे बेकिंग सोडा हो सकता है कि हर किसी के घर में अवेलेबल ना हो, तो नमक तो हर किसी के घर में रहता है, तो नमक डाल के सभी वॉश कर सकते हैं। और आप चाहें तो इसे 10 मिनट के लिए इस पानी में थोड़ी देर छोड़ सकते हैं। कभी-कभी मैं ऐसा भी करती हूँ कि 10 मिनट के लिए पानी में सब्जियाँ या फ्रूट्स को रख देती हूँ और 10 मिनट तक पानी में रखे रहने देने के बाद जो भी फ्रूट्स या सब्जियाँ हैं उसे मैं अच्छे से रगड़ के धोती हूँ। वैसे मैं इस टाइम पे जिस सब्जियों को मैं अच्छे से धो सकती हूँ उसी सब्जियों का इस टाइम पे मैं यूज़ कर रही हूँ। हरी सब्जियाँ तो वैसे हमें मिल ही नहीं पा रही है, लेकिन फिर भी जैसे हरी धनिया हमें मिलती भी है तो उसे धोने के बाद वो थोड़ी देर बाद पूरी ख़राब हो जाती है, इसलिए मैं इस टाइम पे हरी धनिया का भी यूज़ नहीं कर रही हूँ। सारी सब्जियों को हम इसी तरीके से अच्छे से धो लेंगे। और मैंने यहाँ पर जो पानी यूज़ किया है वो नॉर्मल पानी ही यूज़ किया है, मैंने यहाँ पर गर्म या गुनगुना पानी का यूज़ नहीं किया है। और सारी सब्जियों को अच्छे से धोने के बाद मैं इसे 10 से 12 घंटे सूखने के लिए रख देती हूँ। उसके बाद ही मैं इसका यूज़ करती हूँ, या तो कह सकते हैं हम अगले दिन ही इसका यूज़ करते हैं, तुरंत तो मैं इसका यूज़ नहीं करती हूँ। बाहर से लाने के बाद भले मैं इसे धो लूँ, धोने के बाद भी मैं 10 से 12 घंटे बाद ही इन सब्जियों का यूज़ करती हूँ। बाहर से आप जो भी पैकेट वाली चीज़ें लेके आते हैं, जैसे ये है, आप यहाँ पर देख रहे हैं ये पूरी पैक्ड है, तो इसे आप जो डिश वॉश लिक्विड होता है उससे थोड़ा सा डाल के और इसे अच्छे से आप वॉश कर सकते हैं। बाहर से हम जो भी ग्रॉसरी वाला सामान भी लेके आते हैं वो अधिकतर पैक्ड ही होता है, तो इस तरीके से हम वॉश कर सकते हैं। और कभी आप इस तरीके से वॉश नहीं करना चाहते हैं तो एक कपड़े पे आप डेटॉल लगा लें, डेटॉल को अच्छे से सभी पे रब कर लें। पर मुझे लगता है कि इस तरीके से वॉश करने से अच्छे से ये वॉश हो जाएगा, तो इस तरीके से ही मैं इस टाइम पे सभी जो पैक्ड आइटम है उसे वॉश कर रही हूँ।
तो जो ग्रॉसरी के पैक्ड आइटम हैं, इन दिनों मैं इसी तरीके से इसे वॉश कर रही हूँ। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जब भी हम बाहर जाएं, चाहे ऑफिस के लिए जाएं या किसी भी काम के लिए जाएं, तो वहाँ से आने के बाद हमें तुरंत नहा लेना चाहिए। जो भी आपने कपड़े पहने हुए थे उसे गर्म पानी में थोड़ा सा निरमा डाल के भीगने के लिए रख दें। गर्म पानी में कपड़ों को भिगाने से जो भी उसमें कीटाणु होंगे वो मर जाएंगे और उस कपड़ों को उस दिन वॉश ना करके अगले दिन उन कपड़ों को वॉश करें। इस टाइम पे मैं इसी तरीके से सभी चीज़ों को वॉश कर रही हूँ। मैंने जैसा कि आपको बताया है कि मुझे ये डॉक्टर द्वारा ही पता चला है, तो जैसे जैसे हमें चीज़ों का पता चलते जा रहा है वैसा वैसा हम ये करते जा रहे हैं। I hope आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो। कभी आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मेरे वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबाएं जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के लिए। जब तक के लिए बाय बाय।